हेलो एवरीवन गाइस, कल जब मैंने काउंसलिंग पे एक वीडियो बनाया तो मैंने रिक्वेस्ट किया था स्टूडेंट से कि अगर आपको कोई और ग्रेजुएशन के परसेंटेज के देना होगा इस शीट में। सेमेस्टर की डिटेल्स मेंशन करते समय आपको क्या क्या डेटा देना है मैं एक बार वो बता देती हूँ। आपको क्या करना है, लाइक आपने सेमेस्टर वन से शुरुआत की तो जब आप सेमेस्टर वन की डिटेल लिखेंगे तो आपको क्या क्या लिखना है, आपको सारे सब्जेक्ट्स लिखने होंगे। मतलब आप सब्जेक्ट का एक कॉलम बनाएंगे, आपको उसमें सारे सब्जेक्ट्स लिखने होंगे जो आपने सेमेस्टर वन में पढ़े होंगे, चाहे वो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हो, चाहे वो आ, सिर्फ you know कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं लाइक bsc में इन्वायरमेंट साइंस का एक सब्जेक्ट होता है जिसे हमें पास करना होता है, उसका मार्क्स हमारे परसेंटेज में जुड़ता नहीं है। तो अगर ऐसा भी कोई सब्जेक्ट है तो भी आपको उसे लिखना होगा अपनी इस ए फोर साइज़ की शीट में, ठीक है। आपने जितने भी सब्जेक्ट्स के पेपर दिए हैं, जो भी आपके सब्जेक्ट्स थे आपकी ग्रेजुएशन में, आपको उन्हें लिखना ज़रूर है अपनी मार्कशीट में, ठीक है।
सब्जेक्ट्स मेंशन करने के बाद आपको सेकंड कॉलम बनाना है मार्क्स ऑब्टेन का, तो उस सब्जेक्ट में आपको कितने मार्क्स मिले आपको उसके सामने लिखना रहेगा। उसके बाद आपको एक और थर्ड कॉलम बनाना रहेगा मैक्सिमम मार्क्स का, कि वो पेपर कितने का था। लाइक आपका सब्जेक्ट था ऊप्स कंसेप्ट्स, ऊप्स का जो आपका पेपर हुआ था वो सौ मार्क्स का हुआ था, आपको सेवेंटी फाइव मार्क्स मिले। तो आपको ये तीनों चीज़ें एक लाइन में लिख देनी है कि ऊप्स कंसेप्ट आपका subject name, maximum marks hundred, obtain marks seventy five, ठीक है। ये तीनों चीज़ें आपकी रहेंगी। तो इसी तरीके से आपको सारे सब्जेक्ट्स की डिटेल फिल इन कर देनी है। और फिर सेमेस्टर वन की डिटेल जब आपकी पूरी हो जाती है तो आपका सेमेस्टर वन टोटल कितने मार्क्स का था वो लिख देना है। लाइक फाइव हंड्रेड मार्क्स का टोटल हमारा सेमेस्टर वन हुआ और ऑब्टेन आपके फोर हंड्रेड मार्क्स थे, तो टोटल ऑब्टेन भी आपको लिख देने हैं, ठीक है। ये ये डेटा आपको करना है। ठीक इसी तरह आप semester two, semester three, semester four, semester five, semester six सब सेमेस्टर्स के लिए आपको ऐसे करके डेटा फिल इन करना है, ठीक है। अगर आपके कॉलेज में ग्रेड ग्रेड सिस्टम है, ग्रेडिंग सिस्टम है, आपको मार्क्स नहीं मिलते हैं, ग्रेड्स मिलते हैं, तो आपको ग्रेड्स मेंशन करने रहेंगे अपने सब्जेक्ट्स के आगे, और क्या ग्रेडिंग स्ट्रेटेजी आपके यहाँ फॉलो हो रही है, क्या क्या आपका स्केल यूज़ हो रहा है ग्रेडिंग के लिए, वो आपको लिखना होगा। लाइक टेन पॉइंटर स्केल है, नाइन पॉइंटर स्केल है, क्या है वो आपको लिखना होगा मैक्सिमम मार्क्स की जगह, ठीक है। तो ये डेटा आपको देना है। एक बार डेटा लिखने से पहले ए फोर साइज़ की शीट में डेटा डालने से पहले वो जो आपका पी डी एफ है वो खोल के बैठ जाइएगा, उससे पढ़ पढ़ के धीरे धीरे से करिएगा ताकि कोई मिस्टेक ना हो, और मिस्टेक हो भी जाए तो उसे आप सामने रख के करेंगे तो आपको पता चल जाएगा क्या मिस्टेक है, आप करेक्ट कर लीजिएगा। मतलब तीन चार बार में तो सही साठ आप एक शीट बना ही लेंगे जिसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो बस इतना लिखा था आपके जो सिक्स नंबर था उसमें, बस ये इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी गई थी। So this was all about today, thank you.